आज हम सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी द्वारा लिखी गई कविता भिक्षुक की व्याख्या करेंगे। इस कविता में कवि ने जो है एक भिक्षुक यानी एक भिखारी जिसे कहते हैं, उसके दयनीय स्थिति का वर्णन किया है। और इतनी मार्मिकता से अपने शब्दों के द्वारा इस कविता में कवि ने उस भिक्षुक की विषमता को व्यक्त किया है और समाज की विषमता को भी अभिव्यक्त किया है। तो शुरू करते हैं भिक्षुक कविता। वह आता दो टुक कलेजे में करता, पछताता पथ पर आता, पीठ पीठ दोनों मिलकर हैं एक, चल रहा लकुटिया टेक। कवि निराला ने जो है ये भिक्षुक की दयनीय स्थिति का तो वर्णन किया ही है, साथ ही समाज में वैषम्यता को भी दिखाने का प्रयास किया है कि किस प्रकार एक और तो प्रचुर धन धन संपदा का जो स्वामी है, यानी धनिक वर्ग है, उच्च वर्ग है, तो वहीं दूसरी ओर जो है एक ऐसा व्यक्ति जिसे कि अन्न का एक दाना तक नसीब नहीं होता है, उसके पेट भरने के लिए भिक्षावृत्ति का आश्रय लेना पड़ता है। कवि उनके कष्ट को इस कविता के माध्यम से अभिव्यक्त करने का प्रयास करते हैं। वे अपने स्नेह और आ, मतलब उदारता के द्वारा भिक्षुक की जो दयनीय स्थिति है उसको एक तरह से सुधारना भी चाहते हैं और समाज के लोगों को इस ओर ध्यान आकृष्ट करने का भी प्रयास करते हैं। कवि निराला ने नि, निराला जी ने जो है भिक्षुक कविता में एक दीनहीन विवश भिखारी का बहुत ही मनोहारी चित्र प्रस्तुत किया है। भिक्षुक अपनी दुरावस्था के कारण एकदम भूख से तड़प रहा है, उसके जो पेट पेट है वो इतने अंदर घुसे हैं जैसे पीठ से मानो चिपक गए हों, पीठ में सटे हुए हैं। इस तरह क्यों क्यों? क्योंकि उसके कई दिनों तक भोजन के बिना जीवन बिताया है। भिक्षुक जो है अपने जीवन के से पछताव मतलब पश्चाताप कर रहा कि मेरी जिंदगी किस बात की है, और इसी तरह अपना आगे की ओर कदम बढ़ाए हुए चले जा रहा। दुर्बल शरीर के कारण उसका पेट तो एकदम पीठ में चिपका ही है, साथ ही चलने में भी वो असमर्थ है। एक लाठी के सहारे जो है वो धीरे धीरे आगे की ओर कदम बढ़ाते चले जा रहा। लकुटिया टेक मतलब एक लकड़ी के सहारे, डंडे के सहारे वो आगे चला जा रहा है। मुट्ठी भर दाने को भूख मिटाने को, मुंह फटी झोलिया झोली को फैलाता, दो टुक कलेजे को करता पछताता पथ पर आता।
अब कवि कहते हैं कि वो मतलब चा मतलब मुट्ठी भर दाने के लिए, माने कहीं से उसे एक मुट्ठी अनाज मिल जाए जिससे वो अपने भूख, व्याकुल भूख को मिटा सके, अपनी भूख को तृप्त कर सके। इसके लिए वो क्या है, दर दर भटक रहा, सबके द्वार पे जाता है, भिक्षा माँगता है, सबके आगे झोलियाँ फैलाता है और कलेजे को टुकड़े टुकड़े करता हुआ आगे की ओर बढ़ता हुआ चले जाता है। जहाँ उसे मिली तो ठीक है, नहीं तो फिर अगले रास्ते पे चला जाता है, दूसरे मार्ग को बढ़ जाता है। साथ दो बच्चे भी हैं सदा हाथ फैलाए, बाम से वे मिलते हुए पेट को चलते और दाहिनी बाई दाहिनी दया दृष्टि पाने की ओर बढ़ाए। भूख से सुख होठ जब जाते, दाता भागे विधाता से क्या पाते। अब कवि कहते हैं कि जब जब वो भिखारी आगे की ओर बढ़ता है तो वो अकेला नहीं है, साथ में उसके दो बच्चे भी चल रहे हैं और वे भी भूख के कारण व्याकुल हैं और अपने बाएँ हाथ से पेट को मल रहे हैं, भूख से व्याकुल पेट को मसल मसल के शांत कर रहे हैं। उसकी जो दुर्दशा है, भूख की व्याकुलता, पेट की जो आग है, उसे सहला के अपनी, अपने आप को सुकून दे रहे हैं और फिर दाहिनी हाथ को आगे फैला रहे हैं। शायद कोई दयालु एवं संपन्न व्यक्ति कुछ पैसे या फिर भिक्षा के रूप में कुछ दे दे। भूख प्यास के कारण उसकी जो, उन लोगों की जो होठ हैं उस पे भी पपड़ी पड़ गई है, माने सूख चुके हैं। मार्ग में चलते हुए निर्मल एवं कठोर हृदय मनुष्यों से उन बच्चों को कुछ भी प्राप्त नहीं होता और कोई भी उन पर दया दृष्टि नहीं दिखाता। वे अपने दुख को मन में ही दबाकर निराश और व्याकुल होकर बस आगे की ओर पथ पे चले जा रहे हैं, ताकि कोई भी दयालु जो हो उन्हें कुछ दे दे और वे कैसे भी अपनी भूख की व्याकुलता को तृप्त कर सके। और व्याकुलता भी इतना कि आँखों से आँसू बह रहे हैं और वे मन में उस आंसुओं को, दबे हुए आंसुओं को ही, आँसू की जो घूंट पीकर मन में ही दबा रहे अपनी इच्छा को। चाट रहे जूठी पत्तल वे कभी सड़क पर खड़े हुए और झपट लेने को उनसे कुत्ते भी है अड़े हुए। ठहरो, अहो मेरे हृदय में है, अमृत मैं सींच दूँगा, अभिमन्यु जैसे हो सकोगे तुम। तुम्हारे दुख में दुख मैं अपने हृदय में खींच लूँगा।
अब कवि लिखते हैं कि भिक्षुक जो है, उनके साथ दो जो बच्चे हैं, बड़े तो अपनी व्याकुलता को मन मार के शांत कर रहे हैं, लेकिन बच्चे तो बच्चे हैं। उन बच्चों की भूख इतनी व्याकुल हो गई है, इतनी असहनीय हो गई है कि अंत में वह क्या करते हैं, सड़क पे जो रास्ते में जो जूठी पत्तल में बचा हुआ खाना जो फेंका हुआ है, उससे भोजन खाने के लिए विवश हो जाते हैं। वहाँ से उनके दुर्भाग्य का अंत भी नहीं शांत होता है। उस जूठे पत्तल में भी क्या होता है कि उनसे कुत्ते भी लेने के लिए आ जाते हैं। सड़क पे जो घूमने वाले कुत्ते हैं ना, वे भी क्या करते हैं, उनसे पत्तल जो है झपट लेते हैं तथा वे सब वे जो है जूठन से भी वंचित रह जाते हैं। बेचारे भूख की असहनीय दर्द को जब वे पत्तल से खा के शांत करने जाते हैं तो बेचारे उसमें भी, उससे भी वंचित हो जाते हैं और वह भी उन्हें नसीब नहीं होता है, क्योंकि सड़क का जो कुत्ता है वो उनसे झपट के छीन के खाने लगता है। और ये जो हृदय विदारक घटना है, दृश्य है, इसे देखकर कवि निराला जी बहुत ही व्यथित हो जाते हैं, उनका हृदय भी टूट जाता है। और वे क्या कहते हैं, वे अपने हृदय में निहित प्रेम जैसे अमृत तत्व को उस भिखारी एवं बच्चों को न्यौछावर करने को तत्पर हो उठते हैं। वे जो है समाज के उपेक्षित और तिरस्कृत उन इन बच्चों को अभिमन्यु के समान संघर्ष करने के लिए प्रेरित एवं सजग करना चाहते हैं। जिस प्रकार अभिमन्यु ने जो थे वो महाभारत के युद्ध में जिस प्रकार सारे जो सैनिक एवं युद्ध के जो ये थे सहस्त्र सैनिकों के साथ अकेले ही लड़ पड़े थे और संघर्ष की लड़ाई लड़ने लगे थे, उसी प्रकार कवि जो है इन भिक्षुक के दो जो बच्चे हैं उससे कहते हैं कि वे संघर्ष के लिए उन्हें प्रेरित करते हैं ताकि इस विकट परिस्थिति में तुम घबराओ मत, अपने संघर्ष के लिए आगे बढ़ते रहो और इस तरह उन्हें सजग करते हैं ताकि उनके समस्त कष्टों का आसानी से निवारण हो सके। कवि जो है उन बच्चों को एक अभिमन्यु की तरह समान बनाना चाहते हैं। जिस प्रकार अभिमन्यु ने महाभारत के युद्ध में चक्रव्यूह भेदन का माने अकेले ही सामना किया, उसी प्रकार उन बच्चों को वे प्रेरित करते हैं कि तुम घबराओ नहीं और तुम अत्याचार तिरस्कार को सहन नहीं करोगे।
इस कविता के माध्यम से कवि जो है इस क्रांतिकारी कदम में अपना भरपूर सहयोग प्रदान करते हैं। उन भिक्षुक भिक्षुकों को अपनी सहानुभूति देना चाहते हैं, जो कि दो मुट्ठी अनाज के लिए दर दर भटकते हैं और उन्हें वो भी नसीब नहीं होता है। उन्हें तो दूर, उनके दो छोटे प्यारे बच्चों को भी वो नसीब नहीं होता है। तो इस कविता में कवि ने एक भिक्षुक की दयनीय स्थिति का वर्णन अपने शब्दों में किया है। हमारे भिक्षुक कविता का व्याख्या यहीं समाप्त होता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।